हाय गाइस, मेरा नाम है तेज और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल NewTechWorld पर। दोस्तों, अगर आपके पास पहले से एक smart TV या LED TV है या फिर आप एक smart TV खरीदने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी काम का है। इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि जो टीवी के पीछे different ports होते हैं, इनका क्या यूजेज होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इन different ports के बारे में डिटेल्स में पता करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको HDMI ports के बारे में बताऊंगा। HDMI जो ports होते हैं टीवी के पीछे, इनका क्या क्या यूजेज होता है और डिफरेंट डिफरेंट टाइप की जो HDMI ports के फंक्शन है उनके बारे में हम डिटेल में पता करते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं ये HDMI के तीन पोर्ट यहाँ पे हैं इस टीवी में, HDMI 1, 2, 3। इसके अलावा साइड में भी इसमें एक पोर्ट HDMI का है, ये HDMI 1 है। HDMI की फुल फॉर्म है हाई डेफिनेशन मल्टीमीडिया इंटरफेस। तो इस HDMI ports की सहायता से आप डिफरेंट डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं जो ऑडियो वीडियो दोनों को सपोर्ट करती है। जैसे कि आपका सेट टॉप बॉक्स होता है, या फिर आपकी क्रोमकास्ट है, या एयरटेल, या फिर आपका अमेजन फायर स्टिक है। इसके अलावा लैपटॉप्स हैं, डीवीडी प्लेयर्स हैं, ये सब आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। HDMI में पहले जो ओल्ड टीवी आते थे उसमें HDMI version 1.4 आता था, जिसमें आपको फुल HD तक ही सपोर्ट करता था। HDMI 2.0 और 2.1 के वर्जन भी आ गए हैं। HDMI 2.0 4K video तक सपोर्ट करता है और HDMI 2.1 है वो 8K video तक सपोर्ट भी करता है। इसके अलावा HDMI जो 2.1 है उसमें आप HDMI eARC वाले home theater भी कनेक्ट कर सकते हैं। अब एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आपको कि जो यहाँ पे ARC लिखा हुआ है, एक HDMI में ARC, इसका मतलब ये audio return channel. इस वाले पोर्ट में आप अपना home theater और साउंड बार भी कनेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए तो ये ऑडियो आउट की तरह काम करेगा। और अगर इसमें कोई आप multimedia devices कनेक्ट करेंगे जैसे सेट टॉप बॉक्स या फिर क्रोमकास्ट, तो उसके लिए ये एज ए इनपुट की तरह काम करेगा। उसमें आप वीडियो ऑडियो दोनों का इनपुट का काम करेगा ये। दोस्तों, आजकल जो नए smart TV आ रहे हैं उसमें एक HDMI port में आपको गेमिंग कंसोल का आइकन भी दिखाई देगा। उस पोर्ट की सहायता से आप अपने गेमिंग डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं जैसे एक्सबॉक्स या पी एस फोर। इसके अलावा जो laptop से भी आप कनेक्ट करेंगे तो laptop का जो कार्ड होता है AMD या एनवीडिया, उसके साथ भी वो सपोर्ट करता है। इसके अलावा उसमें लो इनपुट लैग और VRR यानी वेरिएबल रिफ्रेश रेट को भी सपोर्ट करता है, जिससे कि आपकी जो laptop या डेस्कटॉप की फ्रीक्वेंसी है आ, वो आपके टीवी के साथ में सिंक हो जाती है, जिससे आपको गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा मिलता है। अब आपको HDMI ARC के बारे में बताता हूँ कि पुराने टीवी में HDMI ARC port आता था और आजकल जो नए टीवी आ रहे हैं उसमें HDMI eARC भी आने लग गया है। जो आपका HDMI ARC है वो 5 पॉइंट चैनल साउंड को सपोर्ट करता है, जबकि HDMI eARC वो आपका 7 पॉइंट चैनल साउंड फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। इसके अलावा जो आपका ARC है वो डॉल्बी डिजिटल और DTS को सपोर्ट करता है, और जो कि HDMI eARC है वो आपका DTX X और डॉल्बी एटमॉस को भी सपोर्ट करता है। तो इसके बारे में अगर आपको ज़्यादा जानना है HDMI ARC ERC, तो आप मेरा पुराना वीडियो देख सकते हैं, उसका वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। इसके अलावा आपका जो Optical port और HDMI ARC में क्या डिफरेंस है वो भी मैंने इस वीडियो में आपको बताया। HDMI के बारे में कुछ चीज़ें और मैं आपको बता देता हूँ। जो HDMI ports होते हैं वो बैकवर्ड कंपेटेबल होते हैं। जो HDMI के पोर्ट होते हैं जैसे HDMI 2.1 है वो बैकवर्ड आपका 2.0, 2, 1.4, 1.3, 1.2 डिवाइसेस के लिए भी सपोर्ट करता है। मतलब कि आप HDMI 2.1 port में ऐसी डिवाइसेस भी कनेक्ट कर सकते हैं जो HDMI 2.1 support नहीं करती है। वो बात अलग है कि आपको फुल रेजोल्यूशन उसका जब ही मिलेगा 2.1 पोर्ट का, जब आपकी डिवाइस जो आप कनेक्ट कर रहे हैं वो भी 2.1 सपोर्ट करता है आउटपुट, और इसके अलावा जो केबल यूज़ कर रहे हैं HDMI वो भी 2.1 को सपोर्ट करती है। दोस्तों अब मैं आपको टीवी के जो USB पोर्ट होते हैं उनके बारे में बताता हूँ, उनका क्या क्या यूज है, आप क्या क्या पर्पज़ के लिए USB पोर्ट को यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि इस टीवी में USB पोर्ट है तो आप इसमें पेन ड्राइव कनेक्ट कर सकते हैं मूवीज़ वगैरह चलाने के लिए, जिससे प्ले कर सकते हैं मूवीज़। इसके अलावा external hard disk भी आप कनेक्ट कर सकते हैं इसमें, ये भी सपोर्ट करता है, इसमें directly external hard disk connect कर सकते हैं। इसके अलावा आप USB पोर्ट से keyboard और mouse भी कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका टीवी keyboard mouse को सपोर्ट करता है तो USB पोर्ट में आप वायर्ड keyboard और mouse भी कनेक्ट कर सकते हैं और वायरलेस भी कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये वायरलेस keyboard का डोंगल है तो मैं अगर इसको यहाँ कनेक्ट कर लूँगा तो मेरे वायरलेस keyboard mouse दोनों यहाँ से एक ही डोंगल से यूज़ हो जाएंगे। इसके अलावा इसमें क्या फीचर है कि जैसे पेन ड्राइव में आप आपके पास एंड्रॉयड टीवी है तो आप APK file pen drive में डाल के यहाँ कनेक्ट कर सकते हैं पेन ड्राइव से, और बाद में टीवी में APK file install कर सकते हैं। लेकिन ये एंड्रॉयड टीवी में ही ऐसे आप कर सकते हैं, side loading of apps. Smart TV में ये फीचर काम नहीं करता है। इसके अलावा आपका जो सॉफ्टवेयर अपग्रेड करना होता है टीवी का, वो भी आप पेन ड्राइव में सॉफ्टवेयर फाइल डाउनलोड करके इसको कनेक्ट कर सकते हैं USB पोर्ट से टीवी के, तो इसका आपका सॉफ्टवेयर भी इससे अपग्रेड कर सकते हैं टीवी का। इसमें एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि कुछ लोगों को डाउट रहता है कि जैसे इसमें मैं वेबकैम कनेक्ट कर सकता हूँ क्या, या फिर यूएस ब्लूटूथ डोंगल कनेक्ट कर सकता हूँ, तो वो टीवी में अभी ऐसे बहुत कम टीवी में ये फीचर है वेबकैम का जो सपोर्ट करता है आपके USB पोर्ट के थ्रू। दोस्तों USB पोर्ट से आप ऐसी डिवाइसेस को भी कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे क्रोमकास्ट है, इसको पावर अगर देनी है आपको, या अमेजन फायर स्टिक है, वो भी USB पोर्ट से वहीं की वहीं इसको पावर मिल जाएगी। इसके अलावा आपका जैसे कुछ टीवीज़ में थ्री जी फोर जी जो डोंगल होता है वो भी आप कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उस टीवी में फीचर होना चाहिए कि वो थ्री जी या फोर जी डोंगल को सपोर्ट करता है। दोस्तों अब मैं आपको ईथरनेट पोर्ट के बारे में बता देता हूँ कि जैसे ज़्यादातर टीवी में ईथरनेट पोर्ट आता है, अगर आपके पास घर में वाईफाई वाला राउटर नहीं है, नॉर्मल राउटर है, तो आप ईथरनेट पोर्ट से कनेक्ट कर सकते हैं उसको। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि आपका वायर्ड के द्वारा आपको स्टेबल इंटरनेट कनेक्टिविटी मिल जाती है, तो इसका ईथरनेट पोर्ट का तो ये यूज हो गया, इंटरनेट कनेक्टिविटी से भी कनेक्ट कर सकते हैं आप। दोस्तों अब मैं आपको ये डिफरेंट आपको RCA पोर्ट नज़र आ रहे हैं इनके बारे में बता देता हूँ। जो ये फर्स्ट ऊपर के तीन आपको दिख रहे हैं, ये composite video audio port कह सकते हैं इसको। इसमें जो येलो वाला है वो वीडियो सिग्नल के लिए होता है, एनालॉग सिग्नल, और जो रेड और वाइट है आपका ऑडियो के लिए होता है। ऐसे आपने तीन पोर्ट उसमें देखे होंगे पुराने जो डीवीडी प्लेयर्स होते हैं या फिर सेट टॉप बॉक्स में आप पीछे देख सकते हैं, ये वाले पोर्ट तीन नज़र आते हैं। तो इससे आप इससे RCA cable के थ्रू इनको कनेक्ट कर सकते हैं। जो पुरानी डिवाइसेस होती हैं वो इसके थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे डीवीडी प्लेयर है या सेट टॉप बॉक्स है जिसमें HDMI पोर्ट नहीं है तो वो भी यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। जो नीचे वाला आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हो कंपोनेंट इन, ये आपका जो तीन यहाँ पे पोर्ट हैं रेड, ब्लू और ग्रीन, ये कंपोनेंट वीडियो को वीडियो के लिए होते हैं जो कि आपका फुल एचडी को सपोर्ट करते हैं। 1080p आपकी एचडी वीडियो इनके थ्रू आपको मिल जाएगी। लेकिन ऐसी डिवाइसेस थोड़ी कमी होती है, पुराने कुछ डीवीडी प्लेयर या वीसीआर में हो सकता है ये पोर्ट आपको मिलेंगे। तो जनरली ज़्यादातर डिवाइसों में composite वाली केबल ही आती है। और आजकल क्या हो रहा है, जो नए टीवी आ रहे हैं, smart TV, ये सब सारे पोर्ट उसमें गायब कर दिए। उसके जगह उन्होंने ये एक ये अडेप्टर दे दिया है, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक वहाँ पे मिलेगा आपको, उससे आपका तीनों ये मिल जाते हैं, ऑडियो, वीडियो और साउंड वाले आपको RCA जो केबल यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं आप। इसके अलावा आप देख सकते हैं एक इसमें है ऑडियो इनका पोर्ट है, अगर किसी साउंड को आपका इनपुट में देना है तो यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। हेडफोन जैक वाला पोर्ट है यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ साइड में आप देख सकते हैं एक ऑडियो आउट के लिए हेडफोन जैक यहाँ दे रखा है ग्रीन वाला, यहाँ आप हेडफोन कनेक्ट कर सकते हैं अपना, या फिर जो एक्सटर्नल स्पीकर है कोई जिसमें आपका Optical या फिर HDMI ARC नहीं है, वो भी यहाँ से आप कनेक्ट कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं samsung tv जो कि क्यू सेवेंटी टी मॉडल है, उसका बैक साइड का ports का डिटेल यहाँ दिख रहा है। USB पोर्ट हो गए, यहाँ पे दो USB पोर्ट है, यहाँ पे Optical Port हो गया आपका। इसमें एक गेमिंग का जो एक HDMI पोर्ट जो गेमिंग के लिए सपोर्ट करता है, वेरिएबल रिफ्रेश रेट भी सपोर्ट करता है, वी आर आर, वो यहाँ पे दिख रहा है। इसमें अलावा HDMI पोर्ट है, ये ई ए आर सी भी सपोर्ट करता है, यानी कि आप एनहेंस्ड audio return channel वाली के जो आपके home theater है वो भी कनेक्ट कर सकते हैं, और normal HDMI ARC वाले home theater भी यहाँ कनेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा HDMI in one, HDMI in two, ये दो HDMI पोर्ट हो रहे हैं, लैन पोर्ट दिखाया हुआ है, और ये एंटीना का पोर्ट हो गया। एक ये जो आपका है एंटीने का पोर्ट होता है, जो केबल एंटीना जो पुराने ज़माने में आप डी डी वन देखते थे, नेशनल डी डी नेशनल एंटीने के थ्रू वो यहीं पे कनेक्ट होता था। इसके अलावा जो केबल टीवी चलता था पहले, उसका भी यहीं पे केबल कनेक्ट होता था, लेकिन उसके लिए आपको टीवी ट्यून करना पड़ता था, जितने आपके टीवी में चैनल होते हैं उतने सपोर्ट करते थे वो। आजकल तो लेकिन केबल टीवी वाले भी आपका सेट टॉप बॉक्स के थ्रू चैनल देते हैं। अब हम मैं बात करता हूँ, ये Optical Port है। Optical Port भी आपका साउंड बार और home theater को कनेक्ट करने के काम आता है। इसका भी आपका जो साउंड फॉर्मेट है डॉल्बी डिजिटल 5.1 चैनल सपोर्ट करता है। तो अगर आपको इन दोनों के बारे में ज़्यादा जानना Optical और HDMI ARC, तो हमारा पुराना वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों Optical cable इस टाइप की होती है, ये Optical cable है एक, तो इसमें ये कनेक्ट कर सकते हैं आप इसको यहाँ पे।
ये जैसे ऐसे कनेक्ट हो जाती है। इसके अलावा मैं थोड़ा सा home theater में आपको दिखा देता हूँ कि HDMI ARC और Optical को कैसे कनेक्ट करते हैं। एक home theater का बैक साइड का आपका व्यू देख रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपके एक HDMI पोर्ट है, HDMI out यहाँ लिखा हुआ है। इसको आपको टीवी के HDMI ARC port से कनेक्ट करना है और ये Optical है, ये आपको टीवी के Optical Port से कनेक्ट कर सकते हैं। ये इस तरीके से कनेक्ट हो गई Optical cable. अब HDMI ARC से करना है तो आपको HDMI ARC पहले यहाँ कनेक्ट करनी पड़ेगी। HDMI ARC वाला जो पोर्ट है इसमें आपको HDMI ARC, इसमें आपको HDMI cable से कनेक्ट करना पड़ेगा पहले। यहाँ पे मैंने HDMI से कनेक्ट कर दिया केबल से। इसके बाद में अब मैं इसको HDMI पोर्ट से home theater सिस्टम यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। तो इस तरीके से आपका ये कनेक्ट हो जाता है। तो आपको एक ही बार एक चीज़ से कनेक्ट करना है। आपके पास में अगर HDMI ARC port है तो आपको बेटर HDMI ARC से कनेक्ट करना है home theater को बेटर साउंड आउटपुट के लिए। दोस्तों आज इस वीडियो में आपने देखा कि टीवी के जो पीछे में डिफरेंट ports होते हैं, इनका क्या क्या यूजेज होता है और क्या क्या डिफरेंट पर्पज़ के लिए, सर्विसेज के लिए आप ये ports यूज़ कर सकते हैं, जैसे HDMI, USB, Ethernet और ये RCA ports होते हैं। तो अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ऐसे ही वीडियो फ्यूचर में देखने के लिए। Thank you.